Morning, welcome back to सिविलGyan। आप सभी का सिविलGyan में स्वागत करते हैं। उम्मीद करता हूँ सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बेहतर तरीके से चल रही होगी SSC JE 2024 के लिए। साथ ही आप सभी को बता दूँ कि अब कल से या नेक्स्ट मंडे से आपको क्लासेस कुछ जो यूपी ट्रिपल सी ड्राफ्टमैन के लिए, के लिए क्लासेस कुछ हमारी स्टार्ट होने वाली हैं। आप लोग इस वीडियो के नीचे ज़रूर बताइएगा कि क्लास स्टार्ट होनी चाहिए उसके लिए, तो उस पर भी हम जितने भी प्रीवियस ईयर में ड्राफ्टमैन के पेपर हैं सारे हम लोग वहाँ सब सॉल्व करने वाले हैं, क्योंकि क्वेश्चन उसके आसपास ही बनने वाला है। तो चलो पहले इस क्लास को शुरुआत करते हैं। और यहाँ पे आज हम पढ़ने वाले हैं कि जो भी एक्सपोजर कंडीशन होती है BASIC MATERIAL के लिए, उसमें क्या हमारी, अ, माइल्ड कंडीशन कैसे क्या होती है, सारे भाई संबंधित क्वेश्चन होगा, कुछ और भी संबंधित क्वेश्चन होंगे जहाँ हम लोग चर्चा करने वाले हैं। RCC डिजाइन की तीसरी क्लास है जिसमें हम लोग कल से नेक्स्ट टॉपिक इसके अंदर जो होगा limit state of collapse and shear हम लोग करेंगे। चलिए यहाँ पहला क्वेश्चन देखते हैं कि which are the following method aim for comprehensive and rational solution to the design of reinforced cement concrete structure by considering safety at ultimate load and serviceability। ये जो कंडीशन कही गई है किसके लिए कही गई है, आप सभी को पता है कि लिमिट स्टेट मेथड में हमारा जो होता है हम लोग सेफ्टी पर काम करते हैं और हमारी सर्विसेबिलिटी क्राइटेरिया पे काम होता है। सेफ्टी मतलब क्या होता है, हम स्ट्रेंथ को भी ध्यान में रखते हैं और हमारी सर्विसेबिलिटी क्राइटेरिया जैसे कि डिफ्लेक्शन हो गया या फिर आपका वाइब्रेशन हो गया, इसके ऊपर हम भी हम लोग काम करते हैं। लिमिट स्टेट मेथड में होता क्या है, यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, लोड को तो हम लोग बढ़ा देते हैं, जो भी हमारा लोड होगा उसको 1.5 से मल्टीप्लाई करके उसको हम लोग फैक्टर लोड में कन्वर्ट कर लेते हैं। पर अगर हम बात करें स्ट्रेंथ को तो स्ट्रेंथ को हम लोग घटा देते हैं। कैसे, अगर आपको लिखना होगा स्ट्रेंथ, अ, कैसे लिखते हो यहाँ पे, एफ सी डी जो आपका होता है वो आपकी जो करेक्टरिस्टिक स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ होती है डिवाइडेड फैक्टर ऑफ सेफ्टी होती है। मतलब हम लोग यहाँ पे लोड को तो बढ़ा देते हैं 1.5 से मल्टीप्लाई करके, पर जो स्ट्रेंथ हमारी होती है उसको हम लोग घ-, घटा देते हैं। तो इस कंसेप्ट पे लिमिट स्टेट मेथड में काम किया जाता है। तो जो बातें यहाँ पे कही गई हैं, जो क्वेश्चन से संबंधित जो क्वेश्चन रहने वाला है उसमें यही आपका है कि, अ, आपका हो जाएगा ये लिमिट स्टेट मेथड आपका रहने वाला है। इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर 1 आपका रहने वाला है, ऑप्शन नंबर 1 आपका हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका रहने वाला क्या है देखते हैं, the section in which tension steel reaches yield strain. जैसे कि जो आपका सेक्शन है उसमें टेंशन स्टील आपका जो है अपने यील्ड स्ट्रेन पे रीच कर जाता है at load lower than load at which concrete reaches, मतलब कंक्रीट के रीच करने से पहले, जैसे यहाँ पे कंक्रीट अपना zero point zero zero three five पे नहीं पहुँच पाता, उससे पहले ही ये अपने greater than zero point zero zero two plus point eight seven F Y by E S पे पहुँच जाता है। इसके मतलब क्या हुआ कि मतलब कि स्ट्रेन जो कंक्रीट है अपनी, जो स्टील अपनी है वो पहले फेल हो रही है। तो जब स्टील पहले फेल होती है, स्टील अपने पहले यील्ड कर जाती है, तो वो किस कंडीशन में होता है, वो आपका अंडर रीइंफोर्स सेक्शन में ही आपको देखने को मिलता है, क्योंकि अंडर रीइंफोर्स सेक्शन में आपकी स्टील जो होती है वो अपनी परमिजेबल स्ट्रेन में पहले पहुँच जाती है, कंक्रीट नहीं पहुँच पाता क्योंकि स्टील की मात्रा इसमें कम होती है। और इसमें जो फेलियर देखने को मिलता है आपको, वो आपको, अ, डक्टाइल फेलियर देखने को मिलता है। अगर हम यहाँ पर बात करें कि जो आपका एक्सयू यहाँ पे होता है वो आपका लेस देन एक्सयू लिमिटिंग देखने को मिलता है। एफ टी की जो वैल्यू होती है वो less than F T limiting आपको देखने को मिलती है। एम यू की वैल्यू जो होती है वो less than M U limiting देखने को मिलती है। पर एप्सिलॉन जो स्ट्रेन इसमें होता है वो ग्रेटर देन होता है एप्सिलॉन लिमिटिंग से, क्योंकि यहाँ पे स्ट्रेन अपने परमिसिबल स्ट्रेन पहले पहुँच जाता है, तो स्ट्रेन जो जनरेट होती है वो लिमिटिंग से ज़्यादा आपकी यहाँ पे देखने को मिलती है। इस बात को इतनी आपको ध्यान रखना है, एग्जाम में यहाँ से भी क्वेश्चन आपके बनते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये आपका I S code का क्वेश्चन है। What is the maximum permissible limit पूछा है कि कितनी होती है ऑर्गेनिक सॉलिड की वाटर के अंदर जो प्रेजेंट होती है कंक्रीट। अगर हम लोग I S code four five six two use करते हैं तो आपको कितनी होती है। तो ऑर्गेनिक के लिए याद रखिएगा कि ऑर्गेनिक जो आपकी होती है वो आपका 200 मिलीग्राम पर लीटर होता है। इनऑर्गेनिक की बात करें आपका 3000 मिलीग्राम पर लीटर होता है। सल्फेट की बात करें तो आपका 400 मिलीग्राम पर लीटर पर लीटर होता है। अगर हम बात करें सस्पेंडेड मैटर की बात करें तो आपका 2000 मिलीग्राम पर लीटर होता है। यहाँ पे 2400 सल्फेट का होता है, 200 ऑर्गेनिक का, इनऑर्गेनिक 3000 होता है। पर यहाँ पे क्लोराइड की अगर बात करें तो वो पीसीसी के केस में आपका 2000 होता है, rcc का आपका 500 होता है। ये सारी वैल्यू आपको टिप्स पे याद होनी चाहिए, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन एक नंबर का जरूर आपके एग्जाम में बनता है। अगर आपको वैल्यू याद है तो आप आसानी से कर सकते हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the maximum shear stress for M thirty grade of concrete क्या होगा? Maximum shear stress for M thirty grade of concrete. तो आपने पढ़ा होगा कंक्रीट के अंदर जो मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस आपका होता है कंक्रीट में टाउसी मैक्स जिसे हम लोग कहते हैं वो आपका क्या होता है, टाउसी मैक्स। ये आपका यहाँ पे किस लिए होता है, डायगोनल कंप्रेशन फेलियर के केस में आपका यूज होता है। जैसे हम लोग चेक करते हैं tau V is less than tau C, जब हम लोग शेयर रजिस्टर, जब हम लोग शेयर का डिजाइन करते हैं, जब हम लोग शेयर स्टेप्स का वर्टिकल स्टेप्स का डिजाइन करते हैं वहाँ पे इस काम आता है। जैसे हम लोग चेक करते हैं कि टाउ we अगर less than tau C by two है तो नो एनी रीएनफोर्समेंट, अगर tau V greater than point five tau C पर लेस देन टाउ सी तो उसके हम लोग मिनिमम शेयर इन्फोर्स डालते हैं। Tau V greater than tau C तो आपको रीएनफोर्समेंट डालना ही पड़ता है। अगर tau V greater than tau C max हो जाए तो आपका सेफ नहीं होता उसमें डायगोनल कंप्रेशन फेलियर में, क्योंकि टाउ सी मैक्स की वैल्यू से ज़्यादा आपका सेफ्टी जनरेट नहीं होना चाहिए, इतना ही ज़्यादा आपका हो सकता है। तो उसी की वैल्यू एम थर्टी ग्रेड के लिए पूछा गया। तो इस वैल्यू को आपको टेबल के फॉर्म में याद रखना है <clears throat> कि आपका जो टेबल इसमें बनता है वो टेबल को ध्यान रखिएगा कि अगर आपको, अगर आपसे पूछे क्वेश्चन कि एम पंद्रह ग्रेड के लिए कितना होता है, एम फिफ्टीन के लिए अगर आपसे पूछे तो याद रखना टू पॉइंट फाइव होता है। एम ट्वेंटी के लिए वैल्यू याद रखना पड़ेगा टू पॉइंट एट होगा। एम ट्वेंटी फाइव के लिए आपकी वैल्यू थ्री पॉइंट वन होगी। एम थर्टी के लिए वैल्यू थ्री पॉइंट फाइव होगी। ऐसे ही एम फोर्टी के लिए वैल्यू आपकी, आपका जो होगा फोर पॉइंट जीरो होगा और एम थर्टी फाइव के लिए वैल्यू आपकी कितनी होगी थ्री पॉइंट सेवन होगी। तो क्वेश्चन जो पूछा गया एम थर्टी के लिए पूछा गया तो एम थर्टी के लिए वैल्यू कितनी हो जाएगी थ्री पॉइंट फाइव। तो यहाँ पे थ्री पॉइंट फाइव मेगा पास्कल आपका बी ऑप्शन यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है concrete in the member represented by core test. यहाँ पे कोर टेस्ट होता है, core test, core test shall be considered acceptable if the average equivalent cube strength of the core is equal to at least at least कितना percent of cube strength of the area of the grade of concrete specified for the corresponding edge. तो यहाँ पे ये जो क्वेश्चन है ये आपके <clears throat> I S code का क्वेश्चन है। I S code four five six two thousand clause number अगर आप देखने जाओगे तो वहाँ पे क्लॉज आपको 17.4.3 पे आपका ये साफ साफ यही स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि जैसे ही हम लोग किसी मेंबर का, किसी आपका कंक्रीट मेंबर का अगर हम वो कोर टेस्ट के रूप में मेजर करते हैं तो उसके लिए जो एक्सेप्टेबल क्राइटेरिया होती है वो आपका 85% आपका रहने वाला होता है। कितना होता है? 85 आपका हो जाएगा। अगर हम बात करें इंडिविजुअल कोर के लिए तो वो होता है 75%, ठीक है। अगर पूरे सैंपल के लिए बात करेगा तो 85% होगा, पर इंडिविजुअल की बात करेगा तो 75% आपका रहने वाला होता है। <clears throat> तो यहाँ पे इसका आंसर जो होगा आपका बी आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर रहने वाला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, reinforcement provided in rectangular RCC beam, effective depth आपको दे रखा है 500 एम एम का, is such that actual depth of neutral axis, मतलब आपको जो एक्चुअल डेप्थ होती है एक्सयू की वैल्यू 300 एम एम आपको दे रखी है, ठीक है। और from extreme compression fibre F E F E four one five steel use and provide on tension face only. तो आपको कंपेयर करना है, सेक्शन क्लासिफिकेशन करना है। अगर आप एक्सयू आपको पता है और ग्रेड आपको पता है तो यहाँ से आप एक्सयू लिमिटिंग को फाइंड आउट कर सकते हो। एक्सयू लिमिटिंग की वैल्यू आपको पता है कि पॉइंट फाइव थ्री डी होती है किसके लिए, फिर 250 के लिए। पॉइंट फोर एट डी किसके लिए होता है, एफ ई फोर वन फाइव के लिए। <clears throat> और पॉइंट फोर सिक्स डी किसके लिए होती है, एफ ई फाइव हंड्रेड के लिए। <clears throat> तो point four eight D multiply three hundred करोगे कितना हो जाएगा, तीन अट्ठे चौबीस, तीन चौक बारह, दो चौदह, एक सौ चालीस एम एम। तो यहाँ पे आप देखोगे एक्सयू की वैल्यू जो है वो ग्रेटर देन है किससे, एक्सयू लिमिटिंग से। तो सेक्शन कैसा होगा, सेक्शन आपका ओवर रीइंफोर्स सेक्शन होगा। सेक्शन क्लासिफिकेशन कैसे करते हैं कि अगर एक्सयू की वैल्यू लेस देन है किससे, एक्सयू लिमिटिंग से, अंडर रीइंफोर्स। एक्सयू की वैल्यू ग्रेटर देन है किससे, एक्सयू लिमिटिंग से, ओवर रीइंफोर्स। अगर एक्सयू आपका एक्सयू लिमिटिंग के बराबर क्या होगा, फिर आपका बैलेंस सेक्शन के रूप में इसको डिजाइन किया जाएगा। तो इस तरीके से हम लोग सेक्शन क्लासीफाई करते हैं। तो ऑप्शन सी यहाँ पे जो हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर होगा। कुछ नहीं करना, जिसमें आपको actual depth of neutral axis दे रखी थी और आपको ग्रेड स्टील दे रखा था, क्योंकि आप लोग यहाँ से जब फार्मूला आपने पढ़ा होगा कि जो आपका <clears throat> स्ट्रेन डायग्राम होता है, यहाँ पे हम लोग जो निकालते हैं कि आपका मान लीजिए ये आपका बैलेंस सेक्शन तो आपका एक्सयू लिमिटिंग होता है, ये वैल्यू आपकी D minus XU limiting होती है, ये आपका zero point zero zero three five होता है। यहाँ पे जो स्ट्रेन होता है greater than R equal to zero point zero zero two plus point eight seven, point eight seven F I by E S होता है। जब इसको आप यहाँ पे सिमिलर एंगल ट्रायंगल का रूल लगा के यूज करते हो तो आपका है आपका XU limiting divide by D equal to seven hundred divide by eleven hundred plus point eight seven F Y. यहाँ पे एक्सयू लिमिटिंग बाई डी का जो होता है ये ग्रेड पे डिपेंड करता है। जब आप इसको सॉल्व करके निकालते हो, यहाँ फिर दो सौ पचास रखते हो तो वैल्यू आती है पॉइंट फाइव थ्री डी, फिर आपकी value point four eight D जब चार सौ पंद्रह रखते हो, जब आपको पाँच सौ रखते हो तो आपको पॉइंट फोर सिक्स डी। तो मैंने ये डायरेक्ट वैल्यू आपको बता दी थी, ये वैल्यू आपको डायरेक्ट याद होगी तो आपको इतना नहीं याद करना पड़ेगा। <clears throat> पर आता कहाँ से क्वेश्चन है, इसको आपको बेहद जानना जरूरी होता है। तो मैंने आपको ये भी बता दिया कि ये आपका यहाँ से आता है और इस तरीके से क्वेश्चन का जो आंसर होगा ओवर इन्फोर्स सेक्शन आपका रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है, as per I S code four five six two thousand tensile strength of concrete of grade M twenty five का according to limit state method.
तो ग्रेड अगर एम ट्वेंटी फाइव ग्रेड है उसके लिए हमको टेंसाइल स्ट्रेंथ निकालना है। तो कंक्रीट आपने टेंसाइल से पढ़ा था कि जो आपकी एफ सी आर होती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं मॉडुलस ऑफ रप्चर, या इसी को हम लोग क्या कहते हैं टेंसाइल स्ट्रेंथ ऑफ कंक्रीट भी कहते हैं, जो कि आपका होता है जीरो पॉइंट सेवन रूट में एफ सी के। यहाँ पे एफ सी के आपका क्या है ग्रेड ट्वेंटी फाइव है, इसको मल्टीप्लाई करोगे थ्री पॉइंट फाइव मेगा पास्कल आपका ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे हो जाएगा आपका करेक्ट आंसर रहने वाला है। अगला क्वेश्चन है if the edge of loading increase, अगर हम लोग एज ऑफ लोडिंग को इंक्रीज करते हैं तो क्रीप कोफिशिएंट पर क्या इफेक्ट पड़ता है। तो आपने ये डायग्राम पढ़ा होगा, ये वैल्यू कि seven days, twenty eight days, one year पे two point two, one point six, one point one, ये थीटा की वैल्यू होती है आपकी क्रीप कोफिशिएंट होता है, क्योंकि आपको long term modulus of elasticity आप निकालते हो E C is equal to E C upon plus theta आपका होता है। ये थीटा जो होता है आपका क्रीप कोफिशिएंट होता है, इसकी वैल्यू जैसे जैसे आपका बढ़ता जाता है उसकी वैल्यू आपकी डिक्रीज होती है। तो if the edge of loading increase the creep coefficient value क्या होता है डिक्रीज करती है। तो ऑप्शन नंबर डी आपका हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट आंसर यहाँ पे रहने वाला है। ठीक है, ये सारे I S code की बातें हैं। अगला क्वेश्चन है आपका यहाँ पे as per I S code four five six two thousand the limiting value of depth of neutral axis X U limiting by D for F E four one five grade steel. मैंने जो आपको अभी बताया कि जो X U limiting divide by D आपका जो होता है ये आपका seven hundred divide by eleven hundred plus point eight seven F Y ये इतना आता है। जब यहाँ एफ वाई के वैल्यू आप दो सौ पचास, चार सौ पंद्रह, पाँच सौ रखते हो तो वैल्यू इसकी एक बार निकल के आती है पॉइंट फाइव थ्री डी, फिर एक बार आपकी निकल के आती है value point four eight D, फिर एक बार आपकी पॉइंट फोर सिक्स डी। ये तीन तरीके से वैल्यू आपकी निकल के आती है। तो आप इसको देखिए ध्यान में और उस हिसाब से आप क्वेश्चन करिए तो आप देखेंगे एफ ई चार सौ पंद्रह के लिए point four eight D, option number एक आपका हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। अगला क्वेश्चन है पार्शियल सेफ्टी फैक्टर की वैल्यू यहाँ पे दी गई है, कॉम्बिनेशन किसका दिया गया डेड लोड का और प्लस लाइव लोड का, तो क्या इसका आंसर होगा। तो आपके पास दो चार्ट होता है, एक होता है लिमिट स्टेट ऑफ कोलेप्स, एक होता है लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी। तो यहाँ पे जब हम लोग dead load plus live load का कॉम्बिनेशन बनाते हैं या फिर डेड लोड या आपके विंड लोड या ऑब्लिक अर्थक्वेक लोड, इसमें जो मैक्सिमम होता है वो कॉम्बिनेशन बनाते हैं। फिर एक बार dead load plus live load plus आपके wind load oblique earthquake load, इसमें जो मैक्सिमम उस पर कॉम्बिनेशन बनाते हैं। तो dead load plus live load के केस में जो आपका रहने वाला होता है, चाहे आपका लिमिट स्टेट कोलैप्स में तो वन पॉइंट फाइव होता है, वन पॉइंट फाइव इसके लिए भी, वन पॉइंट फाइव इसके लिए भी होता है। पर लिमिट स्टेट ऑफ सर्विसेबिलिटी की वैल्यू कितनी होती है, एक होती है। अगर हम dead load wind load oblique earthquake load का मिश्रण बनाते हैं तो एक नॉर्मल केस में तो आपका वन पॉइंट फाइव ही होता है, पर जब सर्विसेबिलिटी रिवर्सल आप आ जाता है तो यहाँ पे पॉइंट नाइन भी आपका होता है, पर यहाँ पे वैल्यू एक ही आपकी रहती है। Dead load live load and wind load आपकी लोड में यहाँ आपकी वन पॉइंट टू हो जाती है, पर यहाँ पे आपकी डेड लोड के लिए तो एक ही रहती है, पर लाइव लोड के लिए आपकी पॉइंट एट हो जाती है और विंड लोड आपके पॉइंट एट हो जाती है। तो इस तरीके से आपको वैल्यू याद रखना है। यहाँ पूछा लिमिट स्टेट ऑफ कोलेप्स के अंदर तो आपका one point five, one point five हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर।
For thin slab and wall maximum size of coarse aggregate should be limited. Maximum size of coarse aggregate कितना होता है, मैंने कल क्लास में बताया था कि never be greater than one by fourth. यहाँ पे आपका क्वेश्चन भी आ गया वन बाई फोर्थ, आपका ऑप्शन नंबर एक आपका राइट आंसर रहने वाला है। अकॉर्डिंग टू I S code इतना four five six two thousand nominal cover for reinforcement in case of footing under very severe. तो आपने बताया था, पढ़ा नहीं था, mild, moderate, severe, very severe और एक्सट्रीम सीवियर। एक्सट्रीम तो माइल्ड में कितना होता है, बीस कवर होता है, यहाँ पे तीस होता है, यहाँ पैंतालीस, यहाँ पचास, यहाँ पचहत्तर। तो यहाँ पचास है तो मतलब पचास एम से कम नहीं होना चाहिए, पचास से ज़्यादा हो सकता है पर पचास से कम आपका नहीं होना चाहिए मिनिमम नॉमिनल कवर। तो shall not be less than पचास एम एम किस केस में, वेरी सीवियर कंडीशन में। सी आपका हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। अच्छा एक चीज़ ध्यान रखना, जो नॉर्मल कंडीशन होती है उसको तो हम लोग माइल्ड बोल देते हैं, जो नॉर्मल कंडीशन होती है, ठीक है। अगर कभी कहता है क्वेश्चन, यहाँ, यहाँ से क्वेश्चन बना हुआ है आपका कि अगर पानी में, अगर आपका कोई, अ, स्ट्रक्चर है जो कि पानी में पूरी तरीके से डूबा हुआ, नॉर्मल पानी में डूबा हुआ है, तो अब किसमें आएगा, आपके मॉडरेट कंडीशन में आएगा। अगर वही आपका सीवियर कंडीशन कब हो जाएगा, जब वो आपका कोस्टल इन्वायरमेंट में होगा, मतलब कि समुद्र के किनारे या फिर समुद्री पानी में पूरी तरीके से डूबा होगा, वो आपका सीवियर में आएगा। फिर अगर बात करें वेरी सीवियर में कब होगा कि जब कोरोसिव फ्यूम होगा, क्या होगा, कोरोसिव फ्यूम होगा, या फिर आपके सीवियर या फिर स्प्रे होगा। आप मान लो जो है पानी में भर कर लेकर आए, पड़ोसी के दीवार के ऊपर आप छिचकार दे रहे हैं पानी, तो वो आप जो छिचकार देंगे बहुत खतरनाक होता है, वेरी सीवियर कंडीशन होती है। एक्सट्रीम कंडीशन क्या होती है, टाइडल जोन, जो आपकी टाइडल जोन आती है वो आपकी एक्सट्रीम कंडीशन होती है। तो कोरोसिव फ्यूम किस में आएगा, वेरी सीवियर कंडीशन में आपका कोरोसिव फ्यूम आता है। ये क्वेश्चन आपका बना हुआ है जो मैं आपसे बता रहा हूँ, ठीक है, इसको आप बिल्कुल ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन आपसे बन चुका है कि आपका जो अगर हाँ कंटिन्यूसली अंडर वाटर होगा तो मॉडरेट कंडीशन में आएगा। अगर आपका alternate wetting and drying condition है या कम्प्लीटली इमर्ज सी वाटर है या कोस्टल इन्वायरमेंट कह रहा है तो सीवियर कंडीशन होगा। कोरोसिव फ्यूम में क्या होगा, वेरी सीवियर में होगा। मेंबर का टाइडल जोन में है या मेंबर आपका डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में है लिक्विड या एग्रेसिव केमिकल में, तो आपका एक्सट्रीम कंडीशन रहने वाला है। इस बात को आपको ध्यान रखना है मेरे भाई, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। एक कैंटिलीवर बीम ऑफ साइज दे रखा है three hundred M M into fifty, five fifty M M with three bar of बारह, with three, with, with three bar of बारह एम एम, बारह एम एम के तीन बार, diameter in tension zone has a span of तीन metre, adopt M twenty concrete and F E five hundred grade steel, the depth of neutral axis assume clear कर पच्चीस एम एम, ठीक है। तो कैंटिलीवर बीम ऑफ साइज इसका एंड पे ऐसे ही होगा, ऐसे होगा। ये आपका थ्री हंड्रेड एम एम का है, ठीक है, तीन बार यहाँ पे है, ठीक है, यहाँ पे पाँच सौ पचास एम एम आपकी जो है टोटल डेप्थ है, यहाँ पे पच्चीस एम एम आपकी क्लियर कवर है, ठीक है, और यहाँ से आपकी ये आपकी इफेक्टिव डेप्थ आपकी मान लीजिए आपकी इफेक्टिव डेप्थ हो जाएगी, और आपका एम ट्वेंटी ग्रेड आप कंक्रीट है, और F E four one five F E five hundred आपका ग्रेड ऑफ स्टील है, क्लियर कवर आपको दे रखा है। तो देखो यहाँ पे आप कैसे निकालोगे, आपने एक फार्मूला पढ़ा था कंप्रेसिव फोर्स बराबर टेंसाइल फोर्स है, क्योंकि यहाँ पे अगर वो स्टील उस्टील वगैरह दे रखा है तो इसका मतलब वो आपको एक्चुअल पूछने की बात कर रहा है, अदरवाइज ये अगर ग्रेड दे देता तो हम लोग केवल लिमिटिंग से काम निकाले, पर यहाँ पे वो एक्चुअल निकालने की बात कर रहा है। तो zero point three six F C K B X U बराबर zero point eight seven F Y into A S T. तो यहाँ पे एफ सी के जगह क्या रखोगे, ट्वेंटी रखोगे, बी जगह पे क्या रखोगे आपको तीन सौ रखोगे, एक्स यू आपको निकालना ही है, पॉइंट एट सेवन की जगह पे आपको कुछ नहीं रखना है, एफ आई आपको पाँच सौ रखना है, एस टी मतलब बारह M M pi by four into twelve square into three आप रखोगे, यहाँ से एक्स यू का मान आप निकालोगे लगभग सिक्सटी एट पॉइंट के आसपास आएगा आंसर ये। तो ज-, आप बहुत लोग कहते हैं सर आप कैसे जान जाते हो कि यहाँ पे लिमिटिंग निकालना है या हमको एक्चुअल निकालना है। देखो दे के रखा है आपको, अगर वो स्टील वगैरह प्रॉपर दे रखा है, अगर डेप्थ वगैरह विड्थ वगैरह दे रखी है, तो उसके मतलब वो चाह रहा है कि आप जो है एक्चुअल निकाल के दिखाओ, क्योंकि क्वेश्चन में था कहा नहीं depth of actual neutral axis या depth of critical neutral axis, पर बस कह रखा है कि डेप्थ ऑफ न्यूट्रल एक्सिस। वो कब होगा, जब आप, अ, क्वेश्चन को पढ़ोगे उसमें डिटेल इतनी सारी दे रखी है, इस बेस पे हम कह सकते हैं कि वो आपको एक्चुअल ही पूछ रहा है। अगर उसको क्रिटिकल पूछना होता तो केवल ग्रेड दे देता और कंक्रीट का ग्रेड दे देता, उतना ही पूछ लेता, आप तब भी तब आप क्रिटिकल जाते। पर यहाँ पे सारे डायमेंशन दे रखा है, सब कुछ दे रखा है, तो आपको एक्स तो निकालना ही निकालना पड़ेगा। अगला क्वेश्चन है, yield strength of mild steel specimen was subject was found to be 250 newton per mm square, taking factor of safety to allowable working stress. तो आपका जो वर्किंग स्ट्रेस आपका हो जाएगा वो आपकी जो भी यील्ड स्ट्रेंथ होती है divide by factor of safety, तो 250 डिवाइड बाई आप 2 करोगे तो 125 आपका आ जाएगा। ऑप्शन नंबर एक आपका सही उत्तर होगा। According to I S code four five six two thousand, जैसे मैंने क्लास के स्टार्टिंग में कहा था कि आज आपको इन्वायरमेंटल कंडीशन जो एक्सपोजर कंडीशन होती है उससे संबंधित क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो आप देख भी रहे होगे कि आपका एक्सपोजर कंडीशन क्वेश्चन काफ़ी ज़्यादा देखने को मिल रहा है। Minimum grade of concrete required for plain concrete, ध्यान से क्वेश्चन देखो, ऐसा क्वेश्चन आपको वैल्यू याद होती है पर आप क्वेश्चन गलती कर देते हो, ध्यान से नहीं पढ़ते हो। प्लेन कंक्रीट, फिर आपका है रीइंफोर्स सीमेंट कंक्रीट वर्क।
Under exposure condition very severe and dash and dash, मतलब कंडीशन तो आपको देखनी है दोनों के लिए वेरी सीवियर, पर एक में आपको पीसीसी देखना है, एक में देखना है rcc वाले के लिए। तो देखो rcc में बता दूं आपको सबसे पहले कवर कितना होता है, ग्रेड कितना होता है, M twenty, M twenty five, M thirty, M thirty five और एम फोर्टी। ये माइल्ड में होता है, ये मॉडरेट में होता है, सीवियर में होता है, वेरी सीवियर में। तो वेरी सीवियर में कितना होगा, एम थर्टी फाइव होगा। क्वेश्चन तो आपका एम थर्टी फाइव एक ही ऑप्शन से हो जा रहा है, पर मान लो कहीं ऑप्शन में कहीं और होता कि जो है यहाँ भी थर्टी फाइव होता था, हम लोग वहाँ पे जाते। पर अगर आप क्वेश्चन करने की कोशिश करोगे तो क्वेश्चन तो आपको ऐसे ही हो गया, भले ही आपको पीसीसी का नहीं याद है पर rcc से आपने क्वेश्चन सॉल्व कर दिया। अब rcc देखो, पीसीसी में क्या है, इसने माइल्ड के बारे में कुछ नहीं कहा, माइल्ड के बारे में आपको नो एनी ग्रेड, नो कुछ भी नहीं कहा। मॉडरेट से इसने शुरू किया, पर इसने एम पंद्रह से शुरू किया, एम पंद्रह, एम ट्वेंटी, एम ट्वेंटी और फिर एम ट्वेंटी फाइव, मतलब कि मॉडरेट में एम पंद्रह, सेवियर में भी एम ट्वेंटी और वेरी सीवियर में भी M twenty, M twenty five किसमें एक्सट्रीम में। तो वेरी सीवियर में कितना एम ट्वेंटी होगा, ऑप्शन नंबर डी आपका हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर। तो ये दोनों आपको चार्ट याद होना चाहिए, आपके माइंड में छपा होना चाहिए। जैसे क्वेश्चन आए आप लिख करके थोड़ा समय ले लो, पर क्वेश्चन को गलत ना करो भाई। गलत करने का मतलब अगर ये क्वेश्चन मेंस में आता है तीन नंबर का, प्री में आता है एक नंबर का, चार नंबर का भाई ख्याल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है M twenty five concrete to modulus of elasticity of concrete can be acceptable range. तो क्या होता है मेरे भाई, five thousand root F C के, five thousand under root twenty five, पचो हम पच्चीस, पच्चीस हज़ार न्यूटन पर स्क्वायर, मतलब बीस हज़ार से लेकर दस हज़ार के बीच में आएगा। ऑप्शन नंबर बी आपका हो जाएगा correct answer. What is the minimum period before striking formwork to RCC slab with prop to refix slab के केस में बताना immediate after removal of formwork, मतलब कितना मिनिमम समय कितना चाहिए आपको फॉर्मवर्क को स्ट्राइक करने से लिए अगर प्रोप्स को फिर से रिफिक्स करना है immediately after removal of formwork. जो फॉर्मवर्क है उसको रिमूव करने के बाद आपकी जो प्रोप्स हैं, जो आपके टेक हैं, उनको फिर से लगा देना है। तो देख लो भैया, जो स्लेब होता है, अगर स्लेब में ऐसा किया जा रहा है तो उसके लिए होता है तीन दिन। अगर आपका यही बीम होता है, अगर ऐसा काम किया जाता तो सात दिन होता। अगर स्पेन के रेस्पेक्ट में बात करता स्लेब के लिए तो कितना होता, up to four point five metre के लिए सात दिन लगता, greater than four point five metre के लिए चौदह दिन लगता। बीम अगर आपका होता, अगर स्पेन के साथ में अगर ऐसा काम करता तो अप टू, अ, सिक्स मीटर तक के लिए चौदह होता, ग्रेटर देन सिक्स इक्कीस होता। नॉर्मल वर्क वर्टिकल कॉलम के लिए होता तो एक दिन का लगता समय, सोलह से चौबीस घंटा। क्लियर। तो यहाँ स्लैब के लिए पूछा है तीन दिन हो जाएगा, कोई स्पेन नहीं दिया तीन दिन हो जाएगा।
Which are the following statement pertaining are true and false? Mild steel has higher ultimate tensile strength when compare to high carbon steel, गलत बात है। आपने देखा होगा माइल्ड स्टील का कर्व तो आपका ऐसे जाता है, यहाँ से फिर ऐसे फिर ऐसे फिर ऐसे करके चला जाता है, पर अगर यहीं पर अगर हम बनाएं उसके लिए तो ऐसे जाता है, मतलब इसकी जो अल्टीमेट स्ट्रेंथ होती है एच वाई एस डी बार की ज़्यादा होती है, इसकी अल्टीमेट स्ट्रेंथ कम होती है। तो पहला स्टेटमेंट तो गलत कह रखा है कि mild steel is higher ultimate strength, no, mild steel की, माइल्ड स्टील की स्टेटमेंट यहाँ जा रही है और एच वाई एस डी बार की यहाँ जा रही है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। T O R steel is high strength deformed bar with high yield and bond strength. T O R steel is high strength, हाँ देखो जो आपकी टॉर स्टील होती है वो हाई स्ट्रेंथ डिफॉर्म बार होती हैं with high yield strength and bond strength, सही बात है। अच्छा इनकी जो H Y S D bar होती है इनकी बॉन्ड भी ज़्यादा होती है। आपको पता है जो बॉन्ड होता है इनके ऊपर ऐसे ऐसे ऐ-, ऐसे बना होता है, वेज बनी होती है ऐसे, तो इनके थ्रू क्या होता है, वेज एक्शन होता है, ठीक है, जिसको हम लोग मैकेनिकल प्रॉपर्टीज़ भी कहते हैं। इनकी मैकेनिकल प्रॉपर्टी की वजह से आपका बॉन्ड बढ़ जाता है। बॉन्ड आपका तीन तरीके से होता है, एक एडहेशन की वजह से होता है, जब आपका केमिकल गम बनता है उससे हो जाता है, फिर आपका फ्रिक्शन बिटवीन कंक्रीट स्टील के बीच में होता है, फिर एक मैकेनिकल प्रॉपर्टी ये वाली होती है। तो ऐसे ऐसा बहुत लोग कहते हैं, अगर होता भी है, कहते जो कहते हैं ठीक है, अगर H Y S T bar अगर आप यूज करते हो तो वहाँ पे कोई हुक देने की आवश्यकता नहीं होती है। तो इस क्वेश्चन का आपका हो जाएगा option number, uh, S one is false पर S two is true, B आपका सही हो जाएगा। Which of the following, uh, considered at ultimate limit state in limit state design of steel structure? Question कह रहा है कि which of the following is considered at ultimate safety limit state in limit state of steel structure में क्या? तो भैया जो रिपेयरेबल चीज़ें होती हैं वो आपको लिमिट स्टेट ऑफ सेफ्टी में कंसिडर की जाती हैं, जो अनरिपेयरेबल चीज़ें होती हैं वो आपकी कोलोस में चली जाती हैं, ठीक है। तो फे-, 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 repairable damage due to fatigue, आप डिफ्लेक्शन जो आपका होगा, नहीं ये तो आपका सर्विसेबिलिटी में जाएगा, जो फ्रैक्चर ड्यू टू फटीग होगा वो आपको सेफ्टी में जाएगा। लिमिट स्टेट ऑफ सेफ्टी मतलब स्ट्रेंथ के बारे में बात करेगा तो फ्रैक्चर ड्यू टू फटीग आपका जाने वाला है। तो यहाँ पे क्वेश्चन नंबर बी आपका हो जाएगा यहाँ पे right answer. The failure of an over reinforce concrete beam is due to, over reinforce beam का फेलियर कैसे होता है? आपका कंप्रेशन फेलियर होता है। तो यहाँ तक आप लोग समझ गए होंगे, उम्मीद करता हूँ। क्वेश्चन नंबर बीस तक हमारा हो गया है, ठीक है। तो कल हमारा जो क्लास स्टार्ट होगा जो कि limit state of collapse and shear हम लोग करने वाले हैं। तो I hope आपको क्लास कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसमें कुछ मॉडिफिकेशन अगर करने की ज़रूरत हो उसको भी बताएं। वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी ग्रुप में इस वीडियो को शेयर करें ताकि जिसको हो सकता है उसको फ़ायदा पहुँच सके। Thank you, जय हिंद, जय भारत।